नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे चैनल वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल में तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। उपस्थित हूँ तुला राशि का मासिक राशिफल दिसंबर 2019 को लेकर के। क्या विशेष रहेगा तुला राशि के जातकों के लिए इस दिसंबर के माह में? कैसी आपकी आय रहेगी, कार्य क्षेत्र में क्या उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे और स्वास्थ्य के लिहाज से कैसे रहने वाला आपका इस वर्ष का यह अंतिम माह। साथ ही बात करेंगे कि कौन सी तिथियां इस दिसंबर के माह में तुला राशि के जातकों के लिए विशेष शुभदायी व विशेष उन्नतिदायी रहने वाले हैं और कौन से तिथियों में आपको सतर्क व सावधान रहने की आवश्यकता पड़ सकती है। तो आइए प्रारंभ करते हैं। मैं यह राशिफल प्रारंभ करूं उससे पूर्व मैं आपको यह बता दूं कि यह राशिफल चंद्र कुंडली पर आधारित है, अर्थात इसको लग्न कुंडली से न जोड़ें। यदि आपकी जन्म पत्रिका में लग्न चाहे कोई सा भी हो, लेकिन चंद्रमा सात अंक जहां पर लिखा है वहां पर स्थित है, तो आपके निश्चित रूप से तुला राशि बनेगी और यह राशिफल आपके लिए है। तो आइए प्रारंभ करते हैं और सबसे पहले एक दृष्टि डालेंगे तुला राशि के जातकों की ग्रह गोचरीय व्यवस्था पर। किस प्रकार से रहने वाली है दिसंबर के माह में आपकी ग्रह गोचरीय व्यवस्था। तो तुला राशि का स्वामी शुक्र, गुरु, शनि और केतु की युति धनु राशिस्थ तृतीय स्थान पर बनी हुई है। तो वहीं सूर्य सूर्य वृश्चिक राशि में द्वितीय स्थान पर है। मंगल और बुध आपकी ही राशि यानी तुला राशि में स्थित है लग्नस्थ, और राहु भाग्य स्थान मिथुन राशि में स्थित है। चंद्रमा की बात बाद में करेंगे। सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि 5 दिसंबर को बुध देव अपनी राशि परिवर्तन करेंगे और बुध जो कि अभी तक आपके लिए लग्नस्थ थे वह अब द्वितीय स्थान में सूर्य के साथ बुध आदित्य योग का निर्माण करने वाले हैं। वहीं 16 तारीख को आपके राशि स्वामी शुक्र अपने राशि परिवर्तन करेंगे और वह धनु राशि को छोड़ करके मकर राशि चतुर्थ स्थान में आ जाएंगे। वहीं 16 दिसंबर को ही सूर्य भी अपने राशि परिवर्तन करने वाले हैं और सूर्य जो कि अभी तक वृश्चिक राशिस्थ थे वह धनु राशि में द्वितीय स्थान पर आ जाएंगे। 25 दिसंबर को मंगल अपने राशि परिवर्तन करने वाले हैं और मंगल जो कि अभी तक तुला राशिस्थ थे वह वृश्चिक राशि यानी स्वयं की राशि में द्वितीय स्थान पर आ जाएंगे। तो यह तो आपकी ग्रह गोचरीय व्यवस्था है। अब बात करते हैं इस ग्रह गोचरीय व्यवस्था के भी सबसे पहले आपके स्वास्थ्य पर। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो तुला राशि के जातक जातकों के लिए दिसंबर का माह बहुत ही अच्छा माह रहने वाला है स्वास्थ्य के लिहाज से। हालांकि छोटे मोटे मौसमी तत्व, बुखार, सर्दी, जुकाम, एलर्जी इत्यादि आपको थोड़े बहुत रह सकते हैं तुला राशि के जातकों के लिए। विशेषतः वायु तत्वीय जो दिक्कतें होती हैं वह अत्यधिक प्रभाव इन, इनके शरीर पर पड़ता है। अर्थात जो वायरल चीज़ें होती हैं उनसे आपको सदैव बचकर चलना चाहिए। लेकिन ग्रह गोचरीय व्यवस्था से देखा जाए तो आप इस दिसंबर के माह में स्वस्थ रहने वाले हैं और स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। वहीं बात करें आपके कार्य क्षेत्र की, तो कार्य क्षेत्र के स्वामी चंद्रमा बनते हैं और जो आपके राशि स्वामी हैं अर्थात शुक्र 16 तारीख को अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। अर्थात जब तक राशि स्वामी पराक्रम स्थान में रहेंगे तो आप अच्छी तरह पराक्रम करेंगे और अपने कार्य क्षेत्र को बखूबी अंजाम तक पहुंचाएंगे। लेकिन जैसे ही शुक्र अपनी राशि परिवर्तन करते हैं तो वह चतुर्थ स्थान में आ जाते हैं और चतुर्थ स्थान से पूर्णतः सप्तम दृष्टि से दसम स्थान को देखेंगे। अर्थात यह कहा जा सकता है कि कार्य क्षेत्र में भी आपको दिसंबर के जो प्रथम दो सप्ताह हैं उनमें पराक्रम करने की आवश्यकता है, अर्थात थोड़ी अत्यधिक मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन यदि आप किसी भी प्रकार से कार्य क्षेत्र में बदलाव करना चाहते हैं, अपने जॉब परिवर्तन करना चाहते हैं, तो आप 16 तारीख के बाद करेंगे तो आपके लिए अत्यंत लाभदायी रहने वाला है। तो दिसंबर के प्रथम दो सप्ताह आपको अत्यधिक मेहनत करनी पड़ सकती है कार्य क्षेत्र में, लेकिन जो अंतिम दो सप्ताह हैं वह आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ समाचार लेकर के आ रहे हैं, सुखद समाचार लेकर के आ रहे हैं कार्य क्षेत्र में। आय की बात करें तो आय के स्वामी सूर्य बनते हैं और सूर्य द्वितीय स्थान पर हैं। साथ ही पांच तारीख के बाद जब बुध वहां पर चले जाएंगे तो बहुत ही अच्छा और सुलभ योग, सबसे अच्छा मैं कह सकता हूं इस समय तुला राशि के जातकों के लिए बना हुआ है। यहाँ पर आपको धन भाव में दो दो ग्रह सूर्य बुध का बुधादित्य योग जो यहाँ पर बना हुआ है वह आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होने वाला है। अर्थात आय से आपको किसी भी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपकी आय स्थिर रहने वाली है और आपको किसी न किसी माध्यम से धन की वृद्धि अवश्य होने वाली है। आय के लिए भी आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। दिसंबर के प्रथम सप्ताह जब तक पांच तारीख तक बुध लग्नस्थ है तब तक थोड़ी बहुत निमित्त आपको आय में थोड़ा व्यय ज्यादा दिखने को मिलेगा, लेकिन उसके बाद आपको अचानक से धन लाभ के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब बात चंद्रमा की करें तो मित्रों, चंद्रमा बहुत ही गतिशील ग्रह है। यह दो से सवा दो दिन के भीतर अपने राशि परिवर्तन कर देता है। चंद्रमा यदि शुभ ग्रहों के साथ होते हैं तो उनमें अत्यंत शुभता देखी गई है, लेकिन वही चंद्रमा जब क्रूर ग्रहों के साथ होता है तो उनमें थोड़ा बहुत क्रूरता भी देखी गई है। और इसीलिए हम सबके जीवन में, आपके हों या हमारे, एक माह के भीतर छह से आठ दिवस ऐसे बीतते हैं जब हमें मानसिक अशांति, अज्ञात भय, किसी विशेष प्रकार की चिंता, घर में क्लेश इत्यादि का वातावरण, अत्यधिक आलस की प्रवृत्ति होना, यह सब देखने को मिलता है। तो वही तिथियां मैं आपको बताने वाला हूं ताकि आप सतर्क रहें और सावधानी पूर्वक उस इन इन तिथियों में अपना कार्य करें। लेकिन उससे पूर्व मैं आपको बताऊंगा शुभ तिथियां।
तो तारीख एक, तीन, चार, आठ, ग्यारह, चौदह, पंद्रह, सत्रह, इक्कीस, बाईस, पच्चीस और अट्ठाईस दिसंबर को तुला राशि के जातकों के लिए विशेषतः शुभ योग बने हुए हैं और यह तिथियां आपके लिए विशेष लाभदायी रहने वाले हैं। इन तिथियों में आप किसी प्रकार का नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की उन्नति कर सकते हैं। वहीं तिथियां पाँच, छः, नौ, दस, बारह, तेरह, तेईस, चौबीस और छब्बीस दिसंबर तुला राशि के जातकों को विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता पड़ सकती है। इन तिथियों में आप सावधान रहें और सतर्क रह करके अपने कार्य करें तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामना करते हैं। नमस्कार। यदि अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और जानकारी अच्छी लगे तो जानकारी को शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।